वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल टू जो कि खेला जाएगा इंडिया और इंग्लैंड के बीच में। लास्ट वाला सेमीफाइनल याद होगा आपको, लास्ट मतलब वर्ल्ड कप का जो 2022 में खेला गया था, इंग्लैंड ने 10 विकेट से हराया था। क्या टीम इंडिया बदला ले पाएगी? देखो लेना तो चाहिए, लेकिन आप अपनी फैंटेसी टीम किस तरीके से बनाओगे, किस तरीके से किस प्लेयर का सिलेक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ये पिच कैसा बिहेव करेगी, ऐसी बहुत सारी लॉजिकल चीज़ें जब आपको पता रहेंगी ना तो खुद से अपनी बेहतर टीम बना पाओगे। और इस वीडियो में आपको खुद से बेहतर टीम बनाना सिखाया जाएगा, बस आपको पूरा वीडियो देखना है। देखो ये जो मैच है वो प्रोविडेंस स्टेडियम गयाना के विकेट पर खेला जाएगा। Rain chances at the at the match time तीस परसेंट है, लेकिन होल डे सत्तर परसेंट है, तो रेन हो सकता है, ये ध्यान रखना। अच्छा खासा चांसेस है कि ये मैच हो भी ना। तो देखो क्या होता है अभी, और आठ बजे भारतीय टाइम अनुसार, लेकिन वहाँ के टाइम के अनुसार देखोगे तो सुबह के साढ़े दस बजे ये मैच है, ठीक है। अब मैं पिच रिपोर्ट की बात करता हूँ। देखो ओवरऑल ये जो गयाना का स्टेडियम है ना, ये एक न्यूट्रल एंड स्लो विकेट रहता है जनरली, ठीक है। तो यहाँ पर ना रन्स बनाना उतना ईजी नहीं रहता है। आ, अलग बात है अगर कोई बहुत बड़ा हिटर बहुत अच्छा खेल गया, उसका दिन अच्छा है तो अलग बात है, otherwise most of the matches में यही होता है। डेटा वाइज देखोगे इंटरनेशनली इस टूर्नामेंट से पहले 10 मुकाबले खेले गए, 150 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 150 से 169 के बीच में चार बार स्कोर गया है। और सीपीएल में 10 मुकाबले खेले गए जहां पर 2023 में खेले गए थे, जहां पर 134 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 112 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, स्पिन को तिरपन और पेसर्स को 59 विकेट्स मिले हैं। यानी यहाँ पर देखोगे तो स्पिन का नंबर भी काफ़ी अच्छा है। इस टूर्नामेंट में पांच मुकाबले खेले गए हैं इस सीज़न, और यहाँ पर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ छप्पन, सेकंड इनिंग का 61, स्पिनर को 32, पेसर्स को 40। तो ये जो नंबर है आपको स्पिनर का भी नंबर पेसर के बराबर दिख रहा होगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे टर्न अच्छा खासा मिलता है स्पिनर्स को, ये आपको ध्यान रखना है। ये रहे वो पाँच मैच। अब देखो इन पाँच मैच में ये वाले मैच में और ये वाले मैच में आपको रन बनते हुए दिखें, तो आप कहोगे ऐसा क्यों? क्योंकि देखो अफगानिस्तान के सामने युगांडा, वेस्ट इंडीज़ के सामने युगांडा, तो ये कमजोर टीम थी जिसके आ, मतलब जिसके चलते रन्स बन गया। अदरवाइज यहाँ पे आप देखोगे तो अफगानिस्तान की टीम ने एक सौ उनसठ बनाया था और न्यूजीलैंड पचहत्तर पे ऑल आउट थी, और यहाँ पे कितना भयंकर टर्न मिल रहा था आपने देखा था। ये वाले गेम में भी आपने देखा होगा वेस्ट इंडीज़ की टीम हारते हारते बची थी, पीएनजी की टीम ने अच्छा खासा परेशान किया था। ये रीज़न यही है कि विकेट कभी कभी बहुत ज़्यादा स्लो रहता है। मोस्टली केस में ये होता है, अगर बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट आएगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे कन्वे कर दूंगा, आफ्टर टॉस की अपडेट के बाद ही ये पता चलता है। तो अभी हम एनालिसिस इस तरीके से देखेंगे, चाहे स्लो विकेट हो चाहे बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट हो, कौन से टाइप के विकेट पे कौन से टाइप के प्लेयर अच्छे खेलते हैं, ये चीज़ें जब आपको पता रहेंगी ना तो आप खुद से अपनी एक बेहतरीन फैंटेसी टीम बना पाओगे। तो इसलिए एनालिसिस इंपॉर्टेंट रहता है। तो पिच रिपोर्ट आपने देख लिया, ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो। आ, कोई खास उसमें है नहीं। वैसे इंडियन टीम में लेफ्ट हैंडर्स है, यहाँ पे जो ऑफ स्पिनर है वो मोइन अली है एंड जो है लिविंगस्टन, ये तो ऑफ ब्रेक और लेग ब्रेक दोनों डालते हैं। इसके अलावा इंडियन टीम की बात करते हैं, पहले आप इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर देख लो। वैसे ना कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर जैसे जडेजा हो गए, ये लोग फॉर्म में नहीं है, और विराट कोहली, लेकिन है तो इंपॉर्टेंट। तो देखोगे तो मैं अभी डिटेल वाइज आपको समझाऊंगा एक एक प्लेयर के बारे में। ऋषभ पंत, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, पांडव जडेजा और यादव, अर्शदीप सिंह एंड जसप्रीत बुमराह, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। फॉर्म देखोगे रोहित शर्मा लास्ट मैच में अच्छा किया, स्टार्ट में एक, एक मैच में अच्छा किया, बीच में फ्लॉप रहे। विराट कोहली का ये टूर्नामेंट उतना अच्छा जा नहीं रहा। ऋषभ पंत ने स्टार्ट में अच्छा किया, बीच में फिर फ्लॉप, यहाँ पंद्रह रन किया। सूर्य कुमार यादव का लास्ट चार मैचेस से परफॉर्मेंस अच्छा है, एक मैच में फ्लॉप रहे। दुबे ने भी लास्ट दो मैचेस से अच्छी हिटिंग एबिलिटी दिखाई है। हार्दिक पांड्या का फॉर्म अच्छा है, जडेजा ने कुछ खास नहीं किया। अक्षर पटेल का फॉर्म डिसेंट, कुलदीप ने काफ़ी अच्छा किया, अर्शदीप ने काफ़ी अच्छा किया है, बुमराह ने काफ़ी अच्छा किया। ये पॉजिटिव है, इंडिया के बॉलर्स काफ़ी अच्छी फॉर्म में। बैटर्स में से भी हार्दिक पांड्या, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत और रोहित शर्मा ठीक ठाक टच में दिखे, एक आध मैच में कोई ना कोई परफॉर्म कर देता है, तो ये अच्छी बात है। अभी देखो मस्ट have pick कौन रहेगा हमारी टीम में, इंपॉर्टेंट कौन रहेगा, मतलब जो मस्ट have pick रहे आपको लेके ही जाना है। तो पहला नाम आएगा यहाँ पे ऋषभ पंत का, क्योंकि कीपिंग बैकअप रहता है। दूसरा नाम है हार्दिक पांड्या का, तीसरा नाम है कुलदीप यादव, चौथा नाम है जसप्रीत बुमराह। इन प्लेयर्स को ना आप कोई भी इनिंग में लेके जाओ, ये चार प्लेयर यहाँ से मस्ट have pick रहेंगे। बाकी विराट कोहली, रोहित शर्मा, यादव ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, कब किस सिचुएशन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आगे समझेंगे, लेकिन इन चार प्लेयर को आप अपनी टीम में बेस्ट टीम में रख के जा सकते हो। इनके जो पावर प्ले के गेंदबाज अर्शदीप, बुमराह, डेथ में जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप और पांड्या। देखो अगर हम यहाँ पे ना आ, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल और जडेजा को छोड़ दे तो कुलदीप यादव, बुमराह और अर्शदीप मिल आ, मिल के बारह ओवर डालते हैं, चार चार ओवर। तो बचे हुए जो गेंदबाज हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल और जडेजा बचे हुए आठ ओवर डालते हैं, जिसमें से जडेजा ज़्यादा चांसेस की शेयर करते हैं, ठीक है। बाकी ये बेंच प्लेयर्स हैं और ये प्लेयर वाइज स्टैट्स, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं, मान लो जैसे जायसवाल खेलते हैं तो लेफ्ट हैंडर है, तैंतीस का एवरेज, एक सौ बासठ का स्ट्राइक रेट है, ये रिसेंटली आईपीएल में खेले हुए हैं, ये इनका रिसेंट फॉर्म है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप स्टैट्स हर एक प्लेयर का पढ़ सकते हो। जिसका अच्छा स्टैट्स है ना उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया। और ये जो रिसेंट फॉर्म है ये इस टूर्नामेंट से पहले का है, इस टूर्नामेंट का रिसेंट फॉर्म ऑलरेडी मैं आपको स्कोर कार्ड के साथ दिखा चुका हूँ। तो यहाँ पर ना आप प्लेयर्स की डिटेल समझो, आगे हम लोग समझेंगे हर एक प्लेयर की स्ट्रेंथ वीकनेस के अकॉर्डिंग कैसे सिलेक्शन करना है, तो वहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में दोबारा बात करेंगे। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है, क्योंकि आफ्टर टॉस की अपडेट हम वही दे, देते हैं, बार बार वीडियो बना के डालना तो पॉसिबल नहीं है, तो प्लीज़ जाओ और जुड़ जाओ। और हाँ, काफ़ी आप लोग मुझसे कहते रहते हो कि आपको ऐसा ऐप चाहिए जहाँ पे आपको टीडीएस ना देना पड़े, तो अभी Real11 ना ऐसा ऑफर चला रहा है कि वहाँ पे आपको टीडीएस नहीं देना पड़ेगा आपकी विनिंग पे। तो Real11 पे साइन अप कर लो, विदाउट टीडीएस आप खेल सकते हो, आपको कोई टीडीएस पे नहीं करना है। अभी तीस परसेंट चार्जेस लगता है विड्रॉल पे, प्लस यहाँ पे एंट्री फीस भी कम है, काफ़ी साइट पे जाके कंपैरिजन कर लेना, आपको पता चल जाएगा। लेसर एंट्री फीस है, टीडीएस भी कम नहीं लग रहा है, तो इससे अच्छा ऐप कौन सा रहेगा। जाओ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, साइन अप कर लो। इसके अलावा दोस्तों हम इंग्लैंड की टीम की बात करेंगे, तो इंग्लैंड की टीम के जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, Phil Salt, Buttler, Moeen Ali, Sam Curran, Jofra Archer, Rashid and Topley, even तो जॉर्डन भी इंपॉर्टेंट है।
तो अब देखो इनकी टीम से फॉर्म, फिल सॉल्ट ने ना ये वाले मैच में परफॉर्म किया और यह थर्टी सेवन, बाकी बड़ा स्कोर नहीं आया, लेकिन लास्ट मैच में ट्वेंटी फाइव नाबाद था। बटलर ने भी लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा किया और इस टूर्नामेंट में ठीक ठाक किया है। बेस्टो ने ये वाला मैच में अच्छा किया, ये वाले में भी अच्छा किया, बाकी ज़्यादा मौके मिले नहीं। मोइन अली का परफॉर्मेंस डिसेंट है, जब जब मौके मिले अच्छा किया है। हैरी ब्रुक का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, लास्ट दो मैचेस से नॉट आउट और मौके मिले तो परफॉर्मेंस किया है। लिविंगस्टन की बात करें तो इन्होंने बैट से या बॉल से कहीं ना कहीं से परफॉर्मेंस दे दिया है। सैम करन का परफॉर्मेंस थोड़ा सा डिसेंट है। क्रिस जॉर्डन ने अच्छा किया है यहाँ पर लास्ट तीन चार मैचेज में, बट जोफ्रा आर्चर का भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। आदिल रशीद ने लास्ट चार तीन मैच में चार विकेट निकाला है और टॉपली का परफॉर्मेंस थोड़ा सा गड़बड़ रहा है, आईपीएल से इनका परफॉर्मेंस खराब है। तो ये इनकी टीम के परफॉर्मेंस हो गए। मस्ट पिक इनकी टीम से कौन रहेंगे, देखो एक तो मैं बटलर का नाम ले लूँगा, ठीक है। दूसरा नाम आप सैम करन या मोइन अली, देखो मोइन अली का नाम मैं क्यों बोल रहा हूँ, लास्ट मैच में भले बॉलिंग नहीं मिली, इंपॉर्टेंट क्यों रहेंगे आगे आपको पता चलेगा। तो इन दोनों में से किसी एक को लेके जा सकते हो, या फिर आपको जॉर्डन और इनमें से कोई एक, आर्चर में से कोई एक, ठीक है। तो ये तीन प्लेयर आप ले लो, देखो फर्स्ट इनिंग में ये, और या फिर आप इन दोनों को ही लेके जा सकते हो। कुल मिला के वहाँ से चार प्लेयर और यहाँ से ना अभी एक मान के चलो आगे सिचुएशन वाइज मैं समझा दूंगा, ये बटलर को यहाँ से लो, ये पांच प्लेयर आप अपनी टीम में लेके जाओ। बा-, बाकी के जो प्लेयर्स कब कैसा इंपॉर्टेंट रहेगा इनिंग वाइज आगे समझेंगे, ठीक है। ऐसे बताऊंगा तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो ये हो गई इंग्लैंड की टीम की बात। इसके अलावा पावर प्ले के गेंदबाज हैं इनके टॉपली और आर्चर, डेथ में आर्चर, सैम करन, जॉर्डन और टॉपली, चारों एक एक ओवर लेके आ सकते हैं। इनकी टीम से मोइन अली और लिविंगस्टन ओवर शेयर करते हैं। अब लास्ट मैच में क्या हुआ, लिविंगस्टन चार ओवर डाल गया, मोइन अली ने नहीं डाला, हालांकि ऑफ ब्रेक लेग ब्रेक दोनों डालते हैं। तो बाकी देखो जो बचे हुए गेंदबाज है वो ठीक ठाक ओवर डालते हैं, लेकिन जो इक्का दुक्का ओवर सामने शेयर कर सकते हैं वो मोइन अली और लिविंगस्टन ही है, ठीक है। अगर इंडियन टीम में लेफ्ट हैंडर टिके हुए हैं तो मोइन अली गेंदबाजी डाल सकते हैं। आपको रीजन में आपको और एक तगड़ा रीजन दूंगा। बाकी ये बेंच प्लेयर्स हैं और इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, सेम वही फॉर्मेट जिस फॉर्मेट में इंडियन टीम के प्लेयर्स का स्टैट्स दिखाया। अगर कोई न्यू प्लेयर खेलेगा तो उसका स्टैट्स आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो इजीली, ठीक है। और जिसका अच्छा स्टैट्स है उसको येलो कलर से मेंशन किया। बाकी हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल में आगे समझेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्त अगर आपको वीडियो पसंद आता हो, वीडियो के एफर्ट्स मेरे अच्छे लगते हो, आपको कुछ सीखने मिलता हो ना, तो एक लाइक जरूर कर देना। लाइक से होता कुछ नहीं है, बस मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है। और काफ़ी लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखे हुए हैं, भाई किसी दिन ढूंढते रह जाओगे और आपको मैं मिलूंगा नहीं, क्योंकि ऐसा अच्छा एनालाइजर आपको बहुत कम यूट्यूब पे देखने मिलेंगे, सब हवाबाजी करते हैं। तो कोशिश करो सब्सक्राइब कर लो, प्लस वीडियो को लाइक कर दो। देखो अगर आपको वीडियो पसंद नहीं है तो लाइक मत करो, लेकिन कमेंट कर दो, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, फीडबैक दे दो क्या मैं इंप्रूव कर सकता हूँ, मैं डेफिनेटली उसको इंप्रूव करूँगा। तो ये चीज़ें कर दिया करो, बस मेरा मोटिवेशन बढ़ जाता है। दोनों टीमों के बीच में तेईस बार मुकाबला हुआ है, इंडिया ने बारह बार, इंग्लैंड ने ग्यारह बार जीता है। ये रैंकिंग है। थोड़ा हेड टू हेड और परफॉर्मेंस देख लो, हेड टू हेड और वेन्यू, ये इंडियन टीम का रिकॉर्ड है अगेंस्ट इंग्लैंड जब भी खेले और ये वेन्यू पे जब भी ये लोग खेलें। तो अगेंस्ट इंग्लैंड विराट कोहली बीस मैच में छः सौ उनतालीस रन चालीस का एवरेज है, रोहित शर्मा चौंतीस और सूर्य कुमार यादव छियालीस का एवरेज है। हार्दिक पांड्या का देखो थर्टी वन का एवरेज, तेरह मैच में चौदह, बुमराह का सात, चार मैच में सात विकेट, कुलदीप यादव का दो मैच में पाँच विकेट है, अर्शदीप का दो मैच में दो विकेट है।
इस वेन्यू पे देखोगे तो एक मैच ऋषभ पंत खेले 65 किया है, 59 विराट कोहली और 42 का एवरेज है Surya Kumar Yadav. Head to head venue दोनों अच्छा है। हार्दिक का भी हेड टू हेड वेन्यू दोनों अच्छा है, चवालीस का एवरेज है, दो मैच में तीन विकेट है। कुलदीप यादव एक मैच इस वेन्यू पे खेले, तीन विकेट निकाला है, इनका भी हेड टू हेड वेन्यू अच्छा है, तो ये ध्यान रखना। अभी इंग्लैंड की टीम की बात करें, ये इंग्लैंड की टीम का head to head record against India venue stats, यानी इस वेन्यू पे, इस वेन्यू पे ये लोग खेले नहीं है। अगेंस्ट इंडिया बटलर का थर्टी फोर का एवरेज है, फिल सॉल्ट का एट का एवरेज है एंड बेस्टो का ट्वेंटी फाइव का एवरेज है। बाकी यहाँ पे आओ तो लिविंगस्टन ने ट्वेंटी नाइन की एवरेज से रन बनाए, जोफ्रा आर्चर पाँच मैच में सात, मार्क वुड चार मैच में पाँच, टॉपली दो मैच में चार और क्रिस जॉर्डन पंद्रह मैच में इक्कीस विकेट है। तो ये ध्यान रखना। थोड़ा प्लेयर बैटल देखते हैं, यहाँ से आपको प्लेयर की स्ट्रेंथ और वीकनेस का अंदाज़ा लगेगा। रोहित शर्मा को आर्चर ने बीस गेंदों में तीन बार और मोइन अली ने तेरह गेंदों में दो बार, तो मोइन अली और जोफ्रा आर्चर के सामने स्ट्रगल कर सकते हैं। प्लस दो लेफ्ट आर्म पेसर हैं, रीस टॉपली एंड सैम करन, उनके सामने भी इनको बचना पड़ेगा। हालांकि लास्ट मैच में Mitchell Starc left arm pacer थे, उनको धो दिया। उसके बाद विराट कोहली की बात करें, मोइन अली के सामने ये भी दो बार, जॉर्डन के सामने अड़सठ गेंदों में तीन बार, सैम करन के सामने चौवन गेंदों में दो बार, आदिल रशीद के सामने अड़सठ गेंदों में दो बार। लेकिन आउट तो हुए हैं, लेकिन रन देखो डेढ़ सौ की स्ट्राइक रेट से रन बनाए, तो ये स्ट्रगल नहीं कहाएगा। ऋषभ पंत की बात करें, जॉर्डन के सामने पच्चीस गेंदों में दो बार, मोइन अली के सामने चौंतीस गेंदों में दो बार। तो मैं मोइन अली का नाम क्यों ले रहा था कि वो गेंदबाजी डाल सकते हैं, यहाँ मोइन अली है, यहाँ मोइन अली है, यहाँ मोइन अली है, पावर प्ले में ही बॉलिंग डाल सकते हैं यदि ऋषभ पंत जल्दी आ गए तो। बाकी यहाँ पे सूर्य कुमार यादव जॉर्डन के सामने दो बार, सैम करन के सामने तीन बार, आदिल रशीद के सामने दो बार, पांड्या जोफ्रा आर्चर के सामने तीन बार छियालीस गेंदों में। तो यहाँ पर आपको प्लेयर बैटल दिखा, किसकी क्या स्ट्रेंथ है, वीकनेस है, आपने ये भी देखा। यहाँ पे जोफ्रा आर्चर का नाम थोड़ा सा कॉमन है, ठीक है, यहाँ पर, और यहाँ पर मोइन अली और जॉर्डन का नाम कॉमन है, तो ये ध्यान रखना। इसके बाद यहाँ पर आओ तो बटलर के अगेंस्ट बुमराह बयासी गेंदों में चार बार आउट कर चुके हैं, केवल इकहत्तर रन दिया है। जडेजा भी दो बार और हार्दिक पांड्या भी इनको दो बार आउट कर चुके हैं। कुलदीप यादव तीन बार आउट कर चुके हैं, लेकिन जडेजा, हार्दिक पांड्या, कुलदीप को इन्होंने अच्छे खासे रन भी बनाए। फिल सॉल्ट अक्षर पटेल के सामने एक बार, बेस्टो जडेजा के सामने चार बार चौवन गेंदों में, और ये लेफ्ट आर्म पेसर के अगेंस्ट, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट वैसे भी स्ट्रगल करते हैं। मोइन अली पांड्या के सामने दो बार, कुलदीप के सामने दो बार, अक्षर पटेल के सामने दो बार, लिविंगस्टन बुमराह के सामने चार गेंदों में दो बार। तो ये कुछ एक प्लेयर बैटल थे जिससे आपको प्लेयर्स की स्ट्रेंथ और वीकनेस का अंदाजा लगा। अभी हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन से बात करें ना तो देखो Jos Buttler must have pick रहेंगे, ज़्यादा सोचना नहीं है, कीपिंग बैकअप भी रहेगा, फॉर्म में भी है। ऋषभ पंत भी मस्ट have pick रहेंगे, स्पेशली स्मॉल लीग में। देखो कीपिंग बैकअप प्लस वो बीस पच्चीस रन जो आता है वो तेजी से आ गया तो स्ट्राइक रेट का भी पॉइंट मिल जाएगा, कीपिंग से भी पॉइंट दे देंगे तो आराम से तीस चालीस पॉइंट दे के जा सकते हैं। फिल सॉल्ट वैसे तो काफ़ी ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, खेलते तो पूरी छाप छोड़ देते हैं, लेकिन दिक्कत क्या है, स्लो विकेट पे काफ़ी इनकंसिस्टेंट रहते हैं, स्पिन को खेल नहीं पाते, तो मैंने छोड़ दिया है। हालांकि अगर इनका दिन रहा, बैटिंग के लिए अच्छा विकेट रहा तो आप कंसीडर कर सकते हो, लेकिन अगर स्लो विकेट रहे ना तो इनसे मैं ज़्यादा उम्मीद करता नहीं हूँ। दस में से दो तीन मैच में ही चलता है अगर स्लो विकेट रहा तो, तो इसलिए छोड़ दिया है। लेकिन देखो ये अगर बैटिंग के लिए अच्छा विकेट रहा तो लेके जा सकते हो।
रोहित शर्मा, जोफ्रा आर्चर और मोइन अली। जोफ्रा आर्चर ने तीन बार, मोइन अली ने दो बार आउट किया। प्लस लेफ्ट आर्म पेसर सामने सैम करन है और रीस टॉपली है। हालांकि जो लास्ट मैच इंडिया का हुआ ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, वहाँ पे left arm pacer Mitchell Starc को खूब धोया इन्होंने, लेकिन अंतर क्या था, वो एक बैटिंग विकेट था, यहाँ पर जनरली रन्स बनाना उतना ईजी नहीं होता है, तो मैंने इसलिए इनको छोड़ा है। हालांकि हो सकता है मेरे ओपोनेंट इनको कैप्टन बना के लेके आए और ये फिर से अच्छा पारी खेल जाए तो मेरा एक तरफा लॉस, ये दिक्कत हो सकता है। लेकिन कमजोरी है कुछ जिसके वजह से मैंने छोड़ा है, वो मैंने आपको बताया। तो आप चाहो तो लेके जा सकते हो सेफ जाने के लिए, ठीक है। देखो मैं चाहता हूँ ये मैच इंडिया जीते और रोहित शर्मा अच्छा करे, लेकिन फैंटेसी टीम एक तरफ है। जैसे मैंने बोला कि ये मैच स्मॉल लीग के लिए या फिर फैंटेसी के लिए उतना अच्छा नहीं है। एक तो रेन चांसेस है प्लस दो स्ट्रॉन्ग टीम्स है, तो मैच विनर्स अच्छे खासे आप सबको तो नहीं ले पाओगे, किसी ना किसी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, तो वो वाली बात आएगी। और रेन आ गई तो आपने जिस हिसाब से टीम बनाया, अब रेन खलल डालेगी तो किसी की बैटिंग नहीं आएगी, किसी को पूरे ओवर की बॉलिंग नहीं मिलेगी, तो इसलिए यह मैच रिस्की है। कोशिश करो कि यहाँ पे इंडिया को सपोर्ट करो और मैच, मैच इंजॉय करो, लेकिन फिर भी कुछ लोग खेलते हैं तो उनके लिए मैं अपना बेस्ट दूंगा और वही बेस्ट देने के चक्कर में रोहित शर्मा को छोड़ा है। हो सकता है मेरा उल्टा पड़ जाइए, लेकिन लॉजिकली देखोगे तो थोड़ा दिक्कत हो सकता है। सूर्य कुमार यादव लास्ट चार में से तीन मैच में अच्छा परफॉर्म किया है, फॉर्म अच्छा है, टीम के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड अच्छा है। और विराट कोहली की बात करें तो विराट कोहली देखो स्लो विकेट पे अच्छा खेलते हैं वैसे, लेकिन दिक्कत पता है क्या है, इनका फॉर्म अच्छा नहीं है, तो कॉन्फिडेंस भी वो है नहीं है, वो एक दिक्कत है। मैंने फिर भी ले लिया है क्योंकि देखो प्रेशर वाले मैच में ये अच्छा खेलते हैं, इनके पास एक्सपीरियंस है। सूर्य कुमार यादव बैटिंग विकेट नहीं है, आप छोड़ सकते हो, लेकिन मैं इनको ना किसी भी विकेट पर मैं मानता हूँ ये रन बनाने का दम रखते हैं, इसलिए मैंने ले लिया। बेस्टो एक एवरेज पिक रहेंगे, हालांकि इंडियन टीम के अगेंस्ट 25 का एवरेज है, लेकिन दिक्कत पता है क्या है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को अच्छा खेल नहीं पाते, सामने जडेजा और वो है Axar Patel, plus Kuldeep Yadav left arm wrist spinner, ये स्पिन को ही अच्छा नहीं खेल पाते, ये स्लो विकेट है तो हो सकता है इनका गेम बच जाए जल्दी, इसलिए छोड़ दिया है। हैरी ब्रुक ये भी ना देखो काफ़ी अच्छी फॉर्म में, मिडल ऑर्डर में अच्छा खेल सकते हैं, लेकिन दिक्कत पता है क्या है, स्पिन, ये भी स्पिन को अच्छा नहीं खेल पाते, लेग ब्रेक स्पिनर को। हालांकि इंडियन टीम में कोई लेग ब्रेक स्पिनर है नहीं, वो यूजी चहल है और वहाँ पे रवि बिश्नोई तो स्क्वाड में नहीं है, तो यूजी चहल खेल नहीं रहे, लेकिन फिर भी ये देखो सामने अ, अक्षर पटेल है और जो है कुलदीप यादव है, तो मैं इनके सामने एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ये ज़्यादा खेल ना पाए, इसलिए छोड़ दिया। नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। ऑलराउंडर से हार्दिक पांड्या मस्ट पिक रहेंगे, ज़्यादा सोचना नहीं है, बल्ले गेंद से दोनों से परफॉर्मेंस कर सकते हैं। अक्षर पटेल भी बल्ले गेंद से दोनों से परफॉर्मेंस कर सकते हैं, लेके जा सकते हो। मस्ट पिक की कैटेगरी में नहीं है, लेकिन फिर भी डिसेंट पिक रहेंगे। मोइन अली मेरी टीम में आ सकते हैं, मैंने अभी के लिए नहीं लिया लेकिन मैं ले सकता हूँ। रीज़न मैं आपको बता दूँ, चाहे रोहित शर्मा, चाहे विराट कोहली, चाहे ऋषभ पंत, तीनों को आउट किया है, प्लस बल्लेबाजी से भी रन बन सकते हैं और प्रमोशन मिल सकता है। लेकिन दिक्कत पता है क्या, लास्ट मैच में गेंदबाजी नहीं मिली, वो एक दिक्कत है। पहले दो तीन ओवर की गेंदबाजी कर रहे थे, लास्ट मैच में बॉलिंग ही नहीं मिली, लिविंगस्टन को चार ओवर मिल गई और उससे पहले लिविंगस्टन बॉलिंग नहीं डाल रहे थे, तो ये दिक्कत है। अभी के लिए छोड़ा है लेकिन लेके जा सकते हो इजीली। रविंद्र जडेजा एक एवरेज पिक, क्योंकि ज़्यादा मौके मिल नहीं रहे। दुबे गेंदबाजी कर नहीं रहे, एज बल्लेबाज खेल रहे हैं, हालांकि स्पिन को अच्छा खेल लेते हैं लेकिन ये स्लो विकेट है, बैटिंग विकेट नहीं है, तो थोड़ा दिक्कत हो सकता है। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना।
और यहाँ पर मैंने सैम करन को लिया है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग देखते हुए कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, फर्स्ट इनिंग में डेथ में भी आ जाते हैं, इसलिए लिया है। मैं इनको मस्ट पिक नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि फॉर्म अच्छा नहीं है, चाहो तो छोड़ भी सकते हो, लेकिन बैटिंग बॉलिंग देखते हुए दोनों डुअल रोल देखते हुए मैंने लिया है। स्पेशली ऐसे विकेट पे कोई भी इनिंग में बल्लेबाजी भी आ सकती है। यहाँ पर देखो बुमराह को लिया है और कुलदीप यादव, ये दोनों मस्ट पिक छोड़ना नहीं है कोई भी इनिंग हो। अर्शदीप को मैंने ले लिया है, यदि इंडियन टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो डेथ में आएंगे। सेकंड इनिंग में गेंदबाजी आएगी ना तो मैं इनको शायद छोड़ दूंगा, इनके जगह किसी और प्लेयर को हम लेके जा सकते हैं, जैसे जोफ्रा आर्चर हो गए, तब ये फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करेंगे, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। आदिल रशीद इस पिच पे लेके जा सकते हो, स्पिनर के लिए अच्छा ग्रिप मिलता है यहाँ पे स्पिनर्स को, तो ये विकेट निकाल सकते हैं स्पेशली इन सेकंड इनिंग। लेकिन most of the player Indian के ना स्पिनर्स को अच्छा खेलते हैं, तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट इनसे कर नहीं रहा हूँ। जॉर्डन को ले लिया है क्योंकि गेंदबाजी फर्स्ट इनिंग में डेथ में आ सकते हैं, प्लस इनका रिकॉर्ड अच्छा है अगेंस्ट इंडिया, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बल्ले से रन भी बना लेते हैं, इसलिए मैंने इनको ले लिया है। टॉपली का फॉर्म अच्छा नहीं है, अदरवाइज ये काफ़ी अच्छे पिक रहते हैं, कंप्लीट पैकेज है, बॉलर्स हैं, लेकिन फॉर्म अच्छा ना होने के कारण छोड़ दिया। अब जो इलेवंथ प्लेयर है फिलहाल के लिए मैं पी सॉल्ट को लेके जा रहा हूँ। आफ्टर टॉस में मोइन अली को भी लेके जा सकता हूँ, मैं आपको अभी टेलीग्राम अब बता दूंगा। लिविंगस्टन ना या तो बैटिंग से या बॉलिंग से कहीं ना कहीं से परफॉर्मेंस दे देते हैं, तो आप इनको चाहो तो लेके जा सकते हो, लेकिन वही है कि थोड़ा लक पे आ जाएगा। मान लो जिस दिन आपने लिया उस दिन ना इनकी बैटिंग है ना बॉलिंग है, तो दिक्कत में पड़ सकते हो, क्योंकि लास्ट मैच में चार ओवर किया, उससे पहले ओवर ही नहीं डाली थी। जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है। कैप्टनसी मैंने हार्दिक पांड्या, वाइस कैप्टनसी बटलर को दिया है। अब देखो इस टीम में चेंजेस पॉसिबल हैं according to toss. P Salt और यहाँ पे अक्षर पटेल का आना, मोइन अली का आना, यहाँ पे आप जोफ्रा आर्चर को कब और किसकी जगह ले सकते हो, ये सारी चीज़ें वीडियो में समझाई है। आफ्टर टॉस की अपडेट की ज़रूरत पड़ेगी कि सिचुएशन समझोगे ना, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना है, बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जाओ और जुड़ जाओ टेलीग्राम से। वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कौन सी टीम पहले बॉलिंग कर रही है, बाद में बॉलिंग कर रही है, पिच कैसी दिख रही है, क्या प्लेइंग इलेवन, तो ये सारी चीज़ें देखते हुए जो ये प्लेयर्स के नाम लिए ना, इनको आप समझ जाओगे अगर आपने पूरी वीडियो देखी है कि किस तरीके से चेंजेस करना है, और खुद से फिर आप चेंजेस करके और कॉन्फिडेंसली अपनी टीम बना पाओगे। और ये जो टीम है ये S L team up to पच्चीस मेंबर है। अब मान लो जैसे ग्रैंड लीग की टीम से बनानी है तो उसमें आपको लक फैक्टर तो चाहिए ही चाहिए, बाकी स्किल्स आपकी होनी चाहिए। अब स्किल्स में आप क्या कर सकते हो, कुछ एक ट्रम्प पिक्स है, जैसे ये देखो Jonny Bairstow, Harry Brook, Reece Topley, Sam Curran, Moeen Ali और दुबे। चलो ये जो दो कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शंस थे, हार्दिक पांड्या, बटलर, जिनको मैंने बनाया, इसके अलावा आप सैम करन को ट्राई कर सकते हो, otherwise Rohit Sharma, P Salt, Virat Kohli और स्काई, जब स्पेशली बैटिंग विकेट हो तो इनको ना as captain vice captain try करो, प्लस इनको भी, और इनको एज प्लेयर रोटेट करो। जैसे यहाँ पर मैंने हैरी ब्रुक को ले लिया है और Surya Kumar Yadav VC, Moeen Ali as captain, यहाँ पे जॉर्डन को ले लिया है और यहाँ पे अक्षर पटेल को भी ले लिया। तो इसमें थोड़े रिस्क लिए मैंने, तो एस एल प्लस डिफरेंशियल वाला कॉन्सेप्ट हो गया ये।
आप अलग अलग टाइप से मैच को रीड करते हुए ग्रैंड लीग की टीम्स बना सकते हो, ठीक है। ये जस्ट आपको समझाने के लिए। बाकी देखो ये मेन टीम है, इसमें कुछ भी चेंजेस पॉसिबल है और ये चीज़ें ना मैं आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा और मैंने आपको वीडियो में भी समझा दिया तो आप खुद से भी कर सकते हो। बाकी फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा। एंड होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया है, सीखे हो तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।